Hello friends and welcome दोस्तों, Vishesh Gyan के वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आपके समक्ष उपस्थित हूं फिर एक नए वीडियो के साथ। इस वीडियो का टॉपिक है वो Public Speaking Skill से रिलेटेड है और ये Public Speaking Skill का Part-7 नंबर वीडियो है। और इसके पहले जो 6 वीडियो है Public Speaking Skill से रिलेटेड जो एक सीरीज में मैंने अपलोड किया है, उसमें मैंने डिस्कस किया है बेसिक कंसेप्ट से लेकर एडवांस कंसेप्ट को, को बनाया है और अपने के समक्ष अपलोड किया है। दोस्तों ये जो टॉपिक है Part-7 Public Speaking Skill का, इस टॉपिक में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि How to Become a Confident Speaker, आप एक कॉन्फिडेंट स्पीकर कैसे बनेंगे। इस टॉपिक को एक्सप्लेन करने से पहले मैं बताना चाहता हूं कि Public Speaking Skill है, यानी कि मैं आपको फिर से एक बार रिमाइंड कराना चाहता हूं कि Public Speaking Skill जो है हमारे लाइफ का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है। अगर हम आपको लाइफ में अच्छा करना है, सक्सेसफुल बनना है और सब चीज़ को बैलेंस करना है तो हमको Public Speaking Skill पे काम करना चाहिए। और इस Soft Skills का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसको हमको इम्प्रूव करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि हम अपने आप लाइफ को एक सक्सेसफुल लाइफ बना सके। दोस्तों तो आइए हम इस टॉपिक में जो हमारा करंट टॉपिक है जो कि है How to Become a Confident Public Speaker. दोस्तों इस टॉपिक में जो हम टॉपिक का जो पॉइंट्स है, जो एजेंडा है, जो हम ये फर्दर जो अपकमिंग स्लाइड्स है जिसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है tips to become confident professional public speaker. उसके बाद अगर हम बात करें Public Speaking Skill या हम किसी भी Soft Skills की बात करें, अगर उसको आपको इम्प्रूव करना है, उसको सीखना है तो उसके पहले क्या हम करते हैं, क्या सोचते हैं, क्या करना चाहिए। सेम Public Speaking Skill में भी वही है। तो Public Speaking Skill के लिए पहले दो पहलू को हमको ध्यान देना है। पहला है माइंडसेट और दूसरा है स्किल सेट। जो माइंडसेट है, माइंडसेट हमारा इससे रिलेटेड है कि हम Public Speaking Skill को क्यों सीखें, क्या इंपॉर्टेंस है इसका हमारे लाइफ में, हमारे सक्सेसफुल लाइफ को अगर हम Public Speaking Skill से जुड़े तो ये कैसे मदद कर सकता है। इसके लिए हमारा जो चीज़ है, जो हम सोच रहे हैं वो माइंडसेट से रिलेटेड है। और जब माइंडसेट हमारा हो जाए कि नहीं हमको Public Speaking Skill जो है हमारे लाइफ का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको हमको इम्प्रूव करना चाहिए, इसको हमको सीखना चाहिए, तब हम आते हैं स्किल सेट पे कि उसको सीखने के लिए हमें क्या स्किल की ज़रूरत है, क्या प्रैक्टिस की ज़रूरत है, क्या नॉलेज की ज़रूरत है जिसको हम अप्लाई करके Public Speaking Skill को सीख सकें। तो पहला जो हम माइंडसेट के बारे में बात करेंगे, फिर स्किल सेट के बात, बारे में बात करेंगे। और स्किल सेट है, स्किल सेट जो है पब्लिक स्पीकिंग का, इसको दो भागों में डिवाइड किया गया। पहला before facing the audience, audience के सामने आने से पहले आपको क्या स्किल होना चाहिए, क्या तैयारी करनी चाहिए, क्या सीखनी चाहिए। और दूसरा है जब आप एक बार ऑडियंस को फेस करते हैं, जब ऑडियंस आपके सामने है, जब बात करते हैं तो क्या स्किल सेट की जरूरत है, इसको हम डिस्कस करेंगे। तो माइंडसेट हो गया हमारा, माइंडसेट रिलेटेड कि हमारे बना लेना है हमारे दिमाग में, हमारे मन में कि नहीं हमको Public Speaking Skill हमको सीखना है और क्यों सीखना है, ये हमारा क्लियर होना चाहिए, हमारा विजन क्लियर होना चाहिए कि हाँ हमें Public Speaking Skill सीखना है। उसके बाद वंस you have decided, यानी इसी को हम एटीट्यूड भी बोलते हैं कि आपका एटीट्यूड अगर हो गया कि नहीं हमको सीखना है Public Speaking Skill, उसके बाद आप आएंगे स्किल सेट पे कि स्किल सेट क्या है और इसको हमको कैसे इंप्रूव करना है। तो स्किल सेट को दो भागों में बटाया, बनाया है मैंने, एक बिफोर फेसिंग ऑडियंस और दूसरा है इन फ्रंट ऑफ ऑडियंस। तो आइए हम एक एक करके इन कंसेप्ट को देखते हैं। अगर हम बात करें माइंडसेट की, तो माइंडसेट में क्या होना चाहिए? पब्लिक स्पीकिंग is speaking skill जो है is an event of life, ये हमारे लाइफ का एक इवेंट है, इसको हम ऐसे ट्रीट कर सकते हैं। दूसरा है public speaking is a learnable skill. जैसे बाकी स्किल को हम सीखते हैं, जैसे आपको स्विमिंग सीखना है, आपको रनिंग सीखना है, आपको एक्सरसाइज सीखना है, आपको कोई गेम सीखना है, उसी तरह से पब्लिक स्पीकिंग स्किल भी लर्नेबल स्किल है। ऐसा नहीं है कि बॉर्न ही कोई पब्लिक स्पीकर होता है, वो प्रैक्टिस करता है, नॉलेज से को अपनाता है और उसको अप्लाई करता है, तभी जाकर वो पब्लिक स्पीकिंग स्किल को इम्प्रूव कर पाता है। तो यानी कि पब्लिक स्पीकिंग स्किल है ये क्या है, एक लर्नेबल स्किल है। उसके बाद अगर बात करें कि fear is one of the most basic human emotion, say bye bye to any fear. कहने का मतलब ये है कि फियर जो है, फियर को आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, फियर को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। और फियर जो होना है, डर होना स्वाभाविक है, किसी भी काम में डर होता है, लेकिन उसको कैसे टॉलरेट करना है, उसको कैसे हैंडल करना है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो पब्लिक स्पीकिंग स्किल का फियर जो है वो सबको होता है। मैंने बताया भी अपने प्रीवियस, प्रीवियस वीडियो में कि पब्लिक स्पीकिंग स्किल फियर के बारे में उसमें मैंने डिटेल में कवर किया, आप उसको फॉलो कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं। तो फियर होना स्वाभाविक है, इसलिए डरने की जरूरत नहीं है। उसके बाद का बात करते हैं, when you speak it is your responsibility that audience listen to you. देखिए, बोलना हम, हम सब, हम एक मनुष्य जो है एक सामाजिक प्राणी है, बिना बात किए हुए, बिना हम अपना पॉइंट रखे हुए हम लाइफ में जिंदा नहीं रह सकते, इसका हर जगह जरूरत है। तो हम अगर किसी से बात करते हैं तो हमारा एक मोटो होना चाहिए कि जब हम बात करें तो हमारे बात को लोग सुने सीरियसली। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम कुछ ही बोल रहे हैं, मुझे कोई सुन नहीं रहा। तो इस चीज़ को हमको ध्यान रखना चाहिए। तो और लास्ट है, public speaking is more easy than one to one conversation. अच्छा, वन टू वन कन्वर्सेशन और पब्लिक स्पीकिंग जो स्किल है इसमें क्या डिफरेंस है? वन टू वन कन्वर्सेशन में आपको जो भी बात करना है इमीडिएट करना होता है, लेकिन पब्लिक स्पीकिंग में क्या है, आप अगर प्रेजेंटेशन दे रहे हैं कुछ देर तो आप प्रीवियसली आप उस टॉपिक को तैयार किए हैं, आपको बोलना है, लेकिन वन टू वन कन्वर्सेशन में आप तैयार नहीं। इसलिए बोला जाता है कि public speaking is more easy than one to one conversation. तो ये रहा माइंडसेट से रिगार्डिंग बातें कि पब्लिक स्पीकिंग स्किल के लिए हमारे क्या माइंडसेट होना चाहिए, हम क्यों सीखना चाहिए, क्या होता है, क्या ये लर्नेबल स्किल है कि नहीं है। और फियर जो है सब के साथ फियर होता है, ऐसा नहीं है कि कोई जो पब्लिक स्पीकर है उसको डरता नहीं है, सबको डर होता है, लेकिन वो डर को कैसे टैकल करता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और डर का होना स्वाभाविक है। तो दोस्तों ये रहा माइंडसेट से रिलेटेड पॉइंट। अब आगे बात करते हैं हम स्किल सेट के बारे में। तो स्किल सेट को हम बात करें तो इसके लिए एक मूव टेक्निक होता है। मूव का टेक्निक का मतलब क्या है, M O V E. M और ओ वी ई क्या रिलेटेड है मैं बताना चाहता हूँ। एम जो है मिनट्स बिफोर स्पीच, यानी कि बिफोर स्पीकिंग टेक्निक क्या होना चाहिए और मेथड्स क्या होना चाहिए। किसी से बात करने से पहले आपको कैसे तैयार करना है, क्या उसके लिए स्किल सेट को इम्प्रूव करना है, क्या मेथड्स है, क्या टेक्निक्स है। उसके बाद वो है ओपनिंग ऑफ द स्पीच। जब आप बात करना चाहते हैं वो कैसे स्टार्ट करना है, उस स्किल को सीखना जरूरी है। उसके बाद वी है verbal, vocal and visual, body language जिसको हम बोलते हैं। ये हमारा है कि हम अपने कंटेंट्स को कैसे इफेक्टिव डिलीवर करते हैं। हमने बताया भी कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन हमारे लाइफ का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और इसका कम्युनिकेशन में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है और ये वर्बल कम्युनिकेशन से इसकी जो प्रमुखता है ज़्यादा है। तो हमें इन चीज़ों पर ध्यान देना है कि हमारा वर्बल, वोकल, विजुअल हमारा कैसा है, हमारा बॉडी लैंग्वेज कैसा है। उसके बाद E extend for end of speech, जो हम स्पीच का, हम प्रेजेंटेशन का जब एंड करते हैं वो कैसा होना चाहिए, उसके लिए हमें क्या स्किल डेवलप करना है और उसको कैसे एंड करना है। तो ये रहा दोस्तों मूव टेक्निक्स। अब आइए हम एक एक करके एम ओ वी ई जो रिलेटेड टॉपिक है इसको हम एक्सप्लेन करते हैं। अगर हम बात करें मिनट्स बिफोर स्पीच, यानी कि बिफोर स्पीकिंग टेक्निक्स एक मेथड क्या है, अगर हमको बात करने से पहले, प्रेजेंटेशन देने से पहले हमारा क्या टेक्निक्स और मेथड होना चाहिए। तो दोस्तों नो योर ऑडियंस। देखिए पहले अगर आपको प्रेजेंटेशन देना है तो सबसे पहला पॉइंट ये होता है कि ऑडियंस कौन सा है, ऑडियंस क्या स्किल सेट क्या है, ऑडियंस का एज क्या है, ऑडियंस किस ग्रुप के हैं, हमारा उस हिसाब से हमको ऑडियंस रिसर्च करना होगा। उसके बाद जो सेकंड है create content with agenda in mind. हमारा जो टॉपिक है, हमारा जो एजेंडा है, उसको ध्यान में रख के हमको कंटेंट को क्रिएट करना है। उसके बाद आता है स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइज द सीक्वेंस. आप किस सीक्वेंस में प्रेजेंटेशन देंगे, किस सीक्वेंस में आप डिस्कस करेंगे, किस सीक्वेंस में आप बात करेंगे, ये हमें एक स्ट्रक्चर तैयार करने की ज़रूरत है। उसके बाद होता है डी क्लटरिंग द कंटेंट. कंटेंट क्या होता है, देखिए बहुत सारा कंटेंट नहीं होना चाहिए। लोग जनरली अगर हम प्रेजेंटेशन की बात करें तो स्लाइड्स में बहुत सारा जो कंटेंट से ऐड कर देते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जो फालतू के, जो बेकार के, अननेसेसरी के जो कंटेंट्स हैं उनको डिक्लटर कर दिए, उनको हटाइए और मेन मेन पॉइंट्स को रखिए। उसके बाद है ड्रेसिंग प्रॉपरली। हमारा जो ड्रेस है, हमारा ये क्या है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। हमको अपने टॉपिक के हिसाब, हमको एजेंडा के हिसाब से, हमारे माहौल के हिसाब से हमारा ड्रेसिंग सेंस भी होना चाहिए, हम प्रॉपर ड्रेस में होने चाहिए। और पॉज एंड पैन, हम जब बात करें तो ऐसा नहीं है कि हम बोले जा रहे हैं, सामने वाला सुन नहीं रहा है। हम सामने वाले को हम पॉज लें बीच में और सामने वालों को आई कांटेक्ट, पैन, पैनिंग का मतलब है आई कांटेक्ट, सभी के साथ आपको नज़रें मिलाना है सबको, ऐसा नहीं है किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर देखकर आप बातें कर रहे हैं। तो दोस्तों ये जो पॉइंट है, ये है पॉइंट हमारा कि अगर हम इसको स्पीच स्टार्ट करना है, प्रेजेंटेशन देना है, उससे पहले हम किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए और उसको कवर करना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें ओपनिंग ऑफ द स्पीच, अब हम स्पीच का स्टार्ट कैसे करें, उसके लिए कुछ पॉइंट्स है, जैसे grab the attention, start related to benefit of audience. अब ऐसे नहीं कि गए और टॉपिक स्टार्ट कर दिए, कुछ आप अटेंशन लिए, इसके लिए क्या है, कुछ स्टोरी से स्टार्ट कीजिए, कुछ इमेजिनेशन से स्टार्ट कीजिए, कुछ सोशल जो घटना है, चाहे कुछ पॉइंट्स है, उससे स्टार्ट कीजिए। ऐसा नहीं गए और टॉपिक है आप स्टार्ट कर दिए। उसके बाद है अवॉइड फॉल्स और निगेटिव स्टार्ट। ऐसा स्टार्ट मत कीजिए कि मेरे पास टाइम नहीं है, मैं, मेरे को तो कम टाइम मिला है, मैं लेट हो गया हूँ, ऐसे करके आप स्टार्ट मत कीजिए टॉपिक को। तो निगेटिव जो स्टार्ट है जो ये गलत है, इसलिए इस पॉइंट को ध्यान रखने की ज़रूरत है। उसके बाद है road map, brief information of the topic. जब आप स्टार्ट करते हैं तो आपका एजेंडा क्या है, आप क्या ब्रीफ करने जा रहे हैं, आप क्या डिटेल में एक्सप्लेन करने जाइए जा रहे हैं, उसको एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन शुरू में ही दे दीजिए, ताकि ऑडियंस जो है क्यूरियोसिटी के साथ इच्छुक होकर एक पॉइंट उनके माइंडसेट में बन जाएगी, हाँ ये टॉपिक इस प्रेजेंटेशन में या डिस्कशन में कवर होने वाला है। उसके बाद है थे what in it for me. जब रोड मैप आप बनाते हैं तो उसमें क्या है आपके लिए, क्या उसको देखना ध्यान देने की जरूरत है। सेट एक्सपेक्टेशन, एक्सपेक्टेशन सबका एक एक एक्सपेक्टेशन होता है, आपका भी एक, एक, एक एक्सपेक्टेशन है, ऑडियंस का भी एक एक्सपेक्टेशन, तो उसके हिसाब से आपका क्या होना चाहिए, इंट्रोडक्शन होना चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं वर्बल, वोकल एंड विजुअल यानी कि बॉडी लैंग्वेज के बारे में कि हम इफेक्टिव कंटेंट की डिलीवरी कैसे करें, उसके लिए हमारा वर्बल, वोकल, विजुअल यानी कि बॉडी लैंग्वेज कैसा होना चाहिए। दोस्तों वर्बल जो है इसमें क्या है, वर्बल जो हम बात करते हैं कंटेंट का, वो सेवन परसेंट उसका इंपॉर्टेंस है, जिसको मैंने डिटेल में बताया है प्रीवियस videos में। उसके बाद वोकल वैरायटी हमारा थर्टी एट परसेंट है और विजुअल जिसको हम बॉडी लैंग्वेज बोलते हैं फिफ्टी फाइव परसेंट है। तो आप वेटेज देख सकते हैं कि आपके प्रेजेंटेशन में जो कंटेंट का, वोकल वैरायटी का, बॉडी लैंग्वेज का जो परसेंटेज है, जो वेटेज है वो कैसा है। उसके बाद हमारा वर्बल कंटेंट एक सही होना चाहिए, यानी कि वर्ड्स, स्पीच एंड लैंग्वेज जो होना चाहिए प्रॉपर होना चाहिए और बहुत ही ज़्यादा कंटेंट नहीं होना चाहिए, हमें तो पॉइंट वाइज होना चाहिए, उसको एक्सप्लेन करना चाहिए। उसके बाद है वोकल वैरायटी। वोकल वैरायटी में हमको tone, volume, pitch, voice modulation, emotions का ध्यान देने की जरूरत है। जहाँ ये क्या है कि अगर जहाँ इमोशन की ज़रूरत है, जहाँ वॉल्यूम ज़्यादा देना है, जहाँ टोन मेंटेन करना है, जो हम वॉइस को मॉडुलेट करना है, उस चीज़ों को ध्यान देकर हमको कंटेंट को डिलीवर करना है। उसके बाद रेट ऑफ स्पीच, जो आप शब्द बोलते हैं उसका एक स्टैंडर्ड है, ऐसा नहीं कि बहुत स्लो बोलिए और बहुत फास्ट बोलिए। स्लो फास्ट बोलने का मतलब ये है कि आप वर्ड्स पर मिनट कितना ले रहे हैं, एक मिनट में आप कितने वर्ड्स बोल रहे हैं, इसको ध्यान देने की ज़रूरत है। और जो स्टैंडर्ड है वो वन फिफ्टी से वन एटी वर्ड्स पर मिनट का एक स्टैंडर्ड है, उसको आप देख लीजिए, उसको प्रैक्टिस कीजिए, बोल कर देखिए कि आप एक मिनट में कितना वर्ड्स बोल सकते हैं और किस कंटेंट में कितना स्पीड बोलना है, कितना स्लो बोलना है, उसको कैसे समझाना है, ये आपको पहले से ही डिसाइड करके प्रैक्टिस करके रखना है। उसके बाद आते हैं विजुअल बॉडी लैंग्वेज का। तो body language, posture, facial expression, body gesture एक मेंटेन होना चाहिए। आई कॉन्टैक्ट हमको ध्यान में देना चाहिए, हमारा जो खड़े होने का तरीका है, हमारा आई मूवमेंट, हैंड मूवमेंट, ये एक प्रॉपर होना चाहिए, जिसको मैंने पहले ही नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि हमारा बॉडी लैंग्वेज, पोस्चर, गेस्चर कैसा होना चाहिए, तो आप उस वीडियो को भी प्रेफर कर सकते हैं। उसके बाद अपीयरेंस एंड आई कॉन्टैक्ट मैंने बताया है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे पब्लिक स्पीकिंग में।
तो दोस्तों उसके बाद हम आते हैं एंड ऑफ स्पीच कैसे करें। हम लास्ट में क्या करें, never end your speech in hurry. जल्दीबाजी में आपको अपने स्पीच को ख़त्म नहीं करना है कि आपने पूरा कंप्लीट किया प्रेजेंटेशन, उसके बाद फट से अपने लास्ट एंड में जाके जैसे जल्दीबाजी में इसको एंड कर दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसके बाद समराइज कीजिए, जो उसने आप जो आप टॉपिक कवर किए उसको एक बार समराइज कर दीजिए कि हाँ हाँ ये चीज़ हुआ, मैंने इसमें ये बताया, उसको एक बार समरी या कंक्लूजन ऑडियंस के समक्ष प्रस्तुत कीजिए। उसके बाद आता है नो न्यू इन्फॉर्मेशन। ऐसा नहीं कि आप प्रेजेंटेशन जिस टॉपिक पर दे रहे हैं और एंड के समय गए और एक नया कंसेप्ट नया टर्मिनोलॉजी यूज कर दीजिए। ये क्या करेगा, ऑडियंस को एक क्यूरियोसिटी और एक कंफ्यूजन क्रिएट करेगा, उसके बारे में आप बताया नहीं और एक नया कंसेप्ट लास्ट में डाल दिया, तो ऐसा कोई नया इन्फॉर्मेशन जो है एंड में नहीं रखिए। उसके बाद आते हैं कॉल टू एक्शन। आपका कॉल टू एक्शन क्या है, आप ऑडियंस से क्या अपील करना चाहते हैं, ऑडियंस को क्या ज्ञान देना चाहते हैं, ऑडियंस से क्या आपका एक्सपेक्टेशन है, किस लिए आप दिए हुए कॉल टू एक्शन, उनको बताइए कि आप हम इसको ऐसे कर सकते हैं, हमारा पर्पस ये है और आपका पर्पस है और इसको ऐसे इंप्रूव किया जा सकता है, इसको ऐसे किया जा सकता है, ये कॉल टू एक्शन। उसके बाद एंड विथ एनर्जी। ऐसा नहीं एंड विथ एनर्जी के साथ एकदम बुलंद आवाज़ में और एनर्जी पूर्ण जो होना चाहिए आपका बॉडी लैंग्वेज और आपकी साउंड ऐसी होना चाहिए, ऐसे नहीं कि आप एनर्जी आपके बॉडी में ही दिख ही नहीं रहा है, एकदम आप सुस्त लग रहे हैं। उसके बाद है एंड विथ बैंग, कोई पंच लाइन के साथ अपने प्रेजेंटेशन को एंड कीजिए। तो ये रहा हमारा एंड ऑफ स्पीच का। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में जो टॉपिक एक्सप्लेन किया वो मैंने बताया कि हमारा जो Public Speaking Skill है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे लाइफ में, और आप एक ConfidentSpeaker कैसे बन पाएंगे इसके लिए दो पहलू है, हमारा माइंडसेट और स्किल सेट। माइंडसेट में मैंने डिस्कस किया कि माइंडसेट हमारा क्यों Public Speaking Skill क्यों हमें सीखना चाहिए, क्या इंपॉर्टेंस है, और ये एक लर्नेबल स्किल है, इसको इम्प्रूव किया जा सकता है और इसे डरने की ज़रूरत नहीं है। डर सबको लगता है, अनटिल अनलेस आप स्किल सेट के मास्टर नहीं हो, आप किसी भी काम के लिए उसमें जो स्किल चाहिए अगर आप उसको डेवलप नहीं करे हैं तो आप कैसे आप कॉन्फिडेंट होइएगा। इसलिए डर लगेगा, जब स्किल सेट आपका इंप्रूव होगा तो आपका डर ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों उसके बाद मैंने बताया कि हमारा जो प्रेजेंटेशन है इसके कितने पहलू हैं, कितने पार्ट हैं, उसमें कैसे हमको तैयारी करना चाहिए, उसको मैंने एक एक करके कवर किया। और डेल कार्नेगी ने बोला है कि there are always three speeches for every one you actually gave, the one you practice, the one you gave and the one you wish to you gave. The ये डेल कार्नेगी का स्टेटमेंट है। और ऐसे भी बोला जाता है कि the success of your presentation will be judged not by the knowledge you send but what the listener receive. कहने वाला कि आप जो प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं वो आपके नॉलेज कोई टेस्ट, टेस्ट नहीं कर रहे, आप जो देना चाह रहे हैं ऑडियंस को कैसा लगा और उससे क्या उनको शिक्षा मिली और क्या वो अचीव किए, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस बात को हमको ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों मैं इसी के साथ इस वीडियो को एंड करता हूं और मैं आशा करता हूं कि पब्लिक स्पीकिंग रिलेटेड जो मेरा जो एक सीरीज में वीडियो था, इस सेवन पार्ट्स में मैंने कवर किया और ये मेरा जो स्किल सेट है पब्लिक स्पीकिंग स्किल सेट का जो टॉपिक, ये सही सात वीडियो के माध्यम से एंड होता है। और दोस्तों अगर आप इस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इसको देखिए। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लाइफ में कहीं ना कहीं किसी भी स्किल सेट में या पब्लिक स्पीकिंग स्किल को इम्प्रूव करने में मदद करता है तो इसको अपने दोस्तों के साथ, अपने नियर डियर के साथ इसको शेयर कीजिए और अपने पब्लिक स्पीकिंग स्किल को इम्प्रूव कीजिए। दोस्तों मिलते हैं हम आपसे नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने लक्ष्य के प्रति अग्रसर होकर काम कीजिए। Thank you दोस्तों, और मैं आशा करता हूं कि आपका आने वाला समय जो होगा आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा।